हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप सभी लोगों के लिए बहुत ही प्यारा Sweater Design लेकर आई हूँ, जिसे बनाना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। सिलाई में मैंने फ्रेंड्स पंद्रह फंदे डाल रखे हैं और छः सिलाइयों का बॉर्डर बना लिया है। मैं डिज़ाइन अपना इसमें बना के दिखाऊंगी। डिज़ाइन मैं सीधी तरफ से बना रही हूँ फ्रेंड्स। तीन फंदे उल्टा ही बुनेंगे फ्रेंड्स। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे फ्रेंड्स उल्टा बुन लेंगे। फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। अब उल्टी तरफ से ये सेकंड रो है फ्रेंड्स हमारी। तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुने बुन लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुन लेंगे। अब सीधी तरफ से फ्रेंड्स ये हमारी तीसरी रो है। तीन फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करेंगे फ्रेंड्स, फिर तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। इसी तरह फ्रेंड्स पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे हम। उल्टी तरफ से फ्रेंड्स तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे सीधे। इसी तरह फ्रेंड्स रो कंप्लीट कर लेंगे इसे, एक एक फंदा उल्टा और तीन फंदे सीधे।
देखिए फ्रेंड्स, चार रो हमने इस तरीके से बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हम दूसरा कलर लगाएंगे, डिज़ाइन बनाएंगे अपना। तो तीन फंदे फ्रेंड्स जो हमने उल्टा बुना है इसे बिना बुने ही सिलाई पे ऐसे उतार लेना है। इस तरीके से हमने उतार लिया, बिना बुने ही उतारना है। अब यहाँ पे हम नीला रंग लगाएंगे फ्रेंड्स। नीला रंग देखिए किस तरीके से लगाना है हमें। अब सबसे नीचे वाली रो से हम धागा खींच के निकालेंगे। एक, दो, तीन, चार, यहाँ से निकालेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने धागा खींच के यहाँ से निकाला है फर्स्ट रो में से। फिर सेकंड रो में से, फिर यहाँ पे ऐसे दबा के रखेंगे ताकि हमारा धागा स्लिप ना करे। फिर यहाँ से निकालेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए दो फंदे हम दो दो बारी हमने धागा खींच के निकाल लिया है। एक बारी और निकालेंगे फ्रेंड्स। ये तीन बारी निकाल लिया हमने। फिर ये लास्ट रो है हमारी, यहाँ से निकालेंगे ऐसे। फिर ये जो फंदा हमारा है, फंदे में से भी एक बारी ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें धागा खींच के निकालना है। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच बारी हमने निकाला है फ्रेंड्स। फिर तीन फंदे जो हमारे उल्टे बुने हुए हैं इन्हें ऐसे ही उतार लेंगे बिना बुने। ये देखिए इस तरीके से। फिर से हम सीधा फंदा जो है इस पे जैसे हमने यहाँ किया है फ्रेंड्स उसी तरह हम फिर से यहाँ पे करेंगे ऐसे। दो, तीन, चौथी बार निकालेंगे फ्रेंड्स, चार, एक बारी और निकालेंगे, पाँच। ये देखिए फ्रेंड्स, पांच बारी हमने निकाल लिया है। देखिए फ्रेंड्स, फिर से हम तीन फंदे जो उल्टे दिख रहे हैं, तीन फंदे, इन्हें हम बिना बुने ही ऐसे उतार लेंगे। ये देखिए, फिर से हम धागा निकालेंगे, एक, दो, देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे निकाल लिया। फिर ये तीन फंदे बिना बुने ऐसे उतार लेंगे। अब उल्टी तरफ से फ्रेंड्स देखिए क्या करना है, ये तीन फंदे बिना बुने ही ऐसे हमें सिलाई पे लेना है और फिर इन सभी फंदों को फ्रेंड्स एक कर देना है ऐसे। ये देखिए इस तरीके से सभी फंदों को हमने एक कर दिया है। फिर से बिना बुने इन तीनों फंदों को उतार लेना है। फिर से इन सभी फंदों को फ्रेंड्स जो हमने धागा खींच के बनाया है इन्हें एक कर देना है, यानी एक फंदा बना लेना है ऐसे। फिर ये बिना बुने उतारना है फ्रेंड्स तीन फंदे। फिर इन सभी फंदों को एक इकट्ठे कर लेना है, एक फंदा बना लेना है ऐसे। फिर ये बिना बुने उतार लेना है इस तरीके से फ्रेंड्स। ये देखिए रो हमारी कंप्लीट हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स ये डिज़ाइन हमारा तैयार हो गया है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है बनके। अब इसके ऊपर मैं डिज़ाइन को शिफ्ट करके दिखाती हूँ। अब डिज़ाइन हमारा फ्रेंड्स हमने यहाँ पे तीन डिज़ाइन बना के दिखाया है। अब जो डिज़ाइन हमारा बनेगा वो यहाँ इनके इनके बीच में बनेगा। ये तीन फंदे जो हैं इन बीच में बनेंगे ऐसे ऐसे। तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ फ्रेंड्स कैसे बनेगा। फिर से हमें चार रो उसी तरीके से बुनना है जैसे हमने नीचे बुना था वाइट धागे से। पहला फंदा फ्रेंड्स ध्यान से देखिए ऐसे बुनेंगे। पहला फंदा उल्टा बुन लेंगे, फिर ये जो फंदा है इसे हम सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे फ्रेंड्स उल्टे बुन लेंगे, एक दो तीन। ये देखिए फ्रेंड्स ये तीन फंदा हमने उल्टा बुना है। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करके तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। करना वही है फ्रेंड्स जो हमने पहले किया था, बस यहाँ पे हमारा डिज़ाइन शिफ्ट हो रहा है तो इस करके हमें ऐसे बुनना है। एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे।
फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। फिर उल्टी तरफ से फ्रेंड्स जो फंदा हमारा सीधा बुना हुआ है उन्हें सीधा बुनेंगे और जो उल्टा बुना हुआ है उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। अब सीधी तरफ से फ्रेंड्स एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर तीन फंदे उल्टे। इसी तरह पूरी रो हम कंप्लीट कर लेंगे फ्रेंड्स। उल्टी तरफ से फ्रेंड्स जो फंदे हमारे सीधे दिख रहे हैं उन्हें हम सीधा बुनेंगे और जो उल्टे दिख रहे हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे। इसी तरह हम फ्रेंड्स पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। सीधी तरफ से फ्रेंड्स एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा हमारा सीधा दिख रहा है, इसे सीधा बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे। इसी तरह रो कंप्लीट कर लेंगे फ्रेंड्स। उल्टी तरफ से फ्रेंड्स जो फंदे सीधे दिख रहे हैं उन्हें सीधा बुनेंगे और जो फंदे उल्टे दिख रहे हैं उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। इसी तरीके से पूरी रो हम कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बुन के तैयार कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम दूसरा रंग लगाएंगे, नीला रंग लगाएंगे, यानी डिज़ाइन बनाएंगे। अब सीधी तरफ से तो पहला फंदा हम बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर हम वही करेंगे जो नीचे हमने डिज़ाइन बनाया था। एक, दो, तीन, चार, नीचे से नीला रंग निकालेंगे फ्रेंड्स। एक, दो, तीन, चार, एक फंदे में से निकालेंगे फ्रेंड्स, पाँच। फिर तीन फंदे बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर से हम एक, दो, तीन, चार, नीचे से फ्रेंड्स धागा निकालेंगे, एक, ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से हम तीन फंदे बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर से हम धागा निकालेंगे, ये देखिए फ्रेंड्स, फिर तीन फंदे बिना बुने उतार लेंगे। फिर से हम नीचे से धागा निकालेंगे, फिर बिना बुने ही धागा उतार लेंगे फंदा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब उल्टी तरफ से जैसे हमने नीचे किया था वैसे ही करेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, फिर इन सभी फंदों को फ्रेंड्स एक कर लेंगे, फिर तीन फंदे उतार लेंगे, फिर इन सभी फंदों को एक कर लेंगे, फिर तीन फंदे उतार लेंगे फ्रेंड्स, फिर बिना बुने ही तीन फंदे उतार लेंगे। फिर इन सभी फंदों को एक कर लेंगे, फिर बिना बुने ही उतार लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन हमारा बनके तैयार हो चुका है। ये शिफ्ट करके भी डिज़ाइन मैंने आपको बता दिया। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन हमारा बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये डिज़ाइन। फ्रेंड्स, ये पूरे Sweater में बहुत प्यारा लगेगा। ये लेडीज़ के Sweater में, छोटे बेबी के Sweater में बहुत प्यारा लगेगा। ये छोटी छोटी बूटियों जैसा डिज़ाइन है फ्रेंड्स। आप इसे पूरे Sweater में बनाएंगे, कार्डिगन में बनाएंगी तो बहुत प्यारा लगेगा। आप इसे अपने कलर के अकॉर्डिंग बना सकती हैं, जिस कलर में आपको बनाना हो। मैंने सफ़ेद और नीले रंग का इस्तेमाल किया है। और ये डिज़ाइन इसी तरह शिफ्ट करके बनाएंगे तो बहुत प्यारा लगेगा। आप इसी तरह ये डिज़ाइन बनाइए।
धन्यवाद।
ये डिज़ाइन फ्रेंड्स आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। Thank you.
दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।